राजस्मंद के बहुच अच्चित फाइरिंग मामले में कांकरोली पुलिस को बड़ी सफलता मिली है राजस्मंद S.P. मनीश टिपाथी ने पत्रकार से बाचित के दौरान जानकारी देते हुए बताया कि पुलिस ने दोनों आरोपियों को उत्रप्रदेश से गरवतार कर लिया है आपको बदा दे कि पिछले दो साल में करीब चार बार हवाई फाइरिंग के साथ लोगों में देहशत और रंगदारी की शिकायते थाने में मिल चुकी थी फाइरिंग की घटा पर कर रवाई करते हुए पुलिस ने दोनों आरोपियों के सोशल मीडिया फॉलोवर्स और परिजानों से सवक्ती से पूछताच की इस दोरान अन्य आरोपियों को बेगर अफ्तार कर लिया गया है थाना काकरोली शेत्र में इक भरेवे बजार में एक फाइरिंग की घटना हुई थी जिसमें कुछ लोगों द्वारा एक वेटी के उपर फाइरिंग की ज़ी थी इस फाइरिंग की अनुस अनान के दौरान जब हमने थाना कांकरोली ने जिम्मेदारी को निभाते हुए अपनी अलग-अलग टीमों का हमने गटन किया और लग-बख साथ टीमों ने अलग-अलग विश्यों पर काम किया तो हमने यह पाया कि यहां पर दो प्रकार के ग्रूप डेवलप हो गए है और उनकी आपसी राइवल्री कर चलते ही है